दोस्तों, गर्मियों के मौसम में आम खाना हर कोई पसंद करता है और आम हर कोई गर्मियों के मौसम में खाना चाहता है, क्योंकि गर्मियों में आम खाना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और आम काफ़ी स्वादिष्ट भी होता है। स्वादिष्ट और फ़ायदेमंद होने की वजह से ही आम को फलों का राजा कहा जाता है। दोस्तों, आम के फ़ायदे के बारे में हमने पहले भी आप लोगों को बताया है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो पर हम जानेंगे क्या Aam ke sath anda khana chahye. दोस्तों, काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि अंडा और आम को एक साथ खा सकते हैं या नहीं, तो इसी सवाल का जवाब आप लोगों को इस वीडियो पर मिल जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। दोस्तों, आम खाने में ना सिर्फ स्वादिष्ट होता है बल्कि काफ़ी ज़्यादा पौष्टिक भी होता है। इसमें विटामिन और मिनरल्स भरा हुआ होता है। इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में होता है जो कि आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत रखता है, आपकी पाचन से जुड़े हुए समस्याओं को ठीक करता है। दोस्तों, आम में मौजूद न्यूट्रिएंट्स शरीर को पोषण देता है और शरीर को कई रोगों से बचाता है। रोजाना आम का सेवन करने से आपके शरीर में विटामिन सी का कमी नहीं होता है, क्योंकि आम खाने से शरीर को पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी मिलता है, क्योंकि आम विटामिन सी का एक बहुत ही अच्छा स्रोत होता है। दोस्तों, आम का सेवन करने से आपकी प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होता है। ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में हेल्प करता है, जिसके चलते अगर आपके शरीर में छोटी मोटी बीमारी बार बार होता है तो उससे ये बचाता है। तो दोस्तों, आम खाना आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है, इसलिए आप रोजाना आम का सेवन किया कीजिएगा। आइए अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्या आप अंडे और आम एक साथ खा सकते हैं? आम और अंडा एक साथ खाया जा सकता है या नहीं? दोस्तों, जब बात आता है आम और अंडा एक साथ खाने की तो लोग कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि आम और अंडा दोनों ही डिफरेंट तरह की फूड आइटम हो जाता है। आम होता है वेजिटेरियन और अंडा होता है नॉन वेजिटेरियन। सो इसलिए लोग कंफ्यूज हो जाता है कि आम और अंडे को एक साथ खाने से ये हमारी बॉडी में नेगेटिव असर डालेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। दोस्तों, आम और अंडे को आप एक साथ बिल्कुल खा सकते हैं, इससे कोई भी नेगेटिव असर आपकी बॉडी को दिखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, इसके पीछे कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है कि आम और अंडा एक साथ खाने से ये आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचाएगा, ये बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं है। बिल्कुल आप सेफली आम और अंडे को एक साथ खा सकते हैं। और यहाँ तक कि काफी सारे लोग आम और अंडे को एक साथ खाना पसंद करता है, क्योंकि ये ज्यादा टेस्टी लगता है, खाने में अच्छा भी लगता है। लेकिन दोस्तों, अगर आपको आम और अंडा एक साथ खाने से एलर्जी हो तब आपको इससे बचना चाहिए, क्योंकि काफी लोगों को होता है आम और अंडा एक साथ खाने से एलर्जी हो, पेट खराब हो, ऐसे समस्याएं होता है। अगर ऐसा हो तो आपको इससे बचना चाहिए। जैसे कि कई लोगों को होता है दूध खाने से वो दूध पचता नहीं है पेट में, वैसे ही कई लोगों को अंडा और आम एक साथ खाने से पचता नहीं है, तो ऐसा होने पर आपको इससे बचना चाहिए। बाकी अगर आपको इससे एलर्जी ना हो तो आप बिल्कुल आम और अंडे को एक साथ खा सकते हैं। मैं खुद खाना पसंद करता हूँ और खाता भी हूँ, कोई नुकसान भी नहीं होता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैंने आप लोगों को बता दिया है कि आम और अंडे को आप एक साथ खा सकते हैं या नहीं। अगर आम को लेकर और भी आपके मन में कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट की जवाब देने की कोशिश करेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। अगर ये वीडियो आपको फायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।